देखिए दोस्तों, अगर आप भी जॉब के तलाश में हैं तो आपके लिए जो है बहुत ही बढ़िया भर्ती निकाली गई है। हालांकि पोस्ट यहाँ पे कम है लेकिन भर्ती जो है अच्छी खासी है, जैसे कि लाइब्रेरियन का भर्ती है, अकाउंटेंट का पोस्ट है। अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो बड़ी आसानी से आवेदन कर सकते हैं, जिसकी सभी जानकारी जो इस वीडियो में क्लियर करके बताया जाएगा कि भर्ती कहाँ से आई हुई है, किस तरह से आवेदन करना है, किस तरह से आपका सिलेक्शन होगा। तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ भाई को सपोर्ट करेंगे, क्योंकि आपका एक लाइक और सपोर्ट जो है मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है और ऐसे ऐसे वीडियोज बनाने के लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी देता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले अपने कंप्यूटर के ब्राउज़र में easy to net dot com search करना है। फर्स्ट में आपको जो है easy to net dot com का ऑफिशियल यहाँ पे वेबसाइट देखने को मिलेगा, इसको यहाँ से ओपन कर लेंगे। यहाँ पे आने से क्या होता है कि आपको जो है नोटिफिकेशन ईजिली यहाँ पे प्राप्त हो जाता है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि बोधगया रिक्रूटमेंट जो है 2023 यहाँ पे आपको लिंक मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना होगा। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो इसमें जो है सभी जानकारी उपलब्ध करा दी गई है कि भर्ती कहाँ से निकाली गई है, कौन-कौन सी इसमें पद है, ठीक है, और कैसे आप आवेदन कर सकते हैं। नीचे आएंगे तो यहाँ पे क्या करना है कि सबसे पहले इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसको आपको डाउनलोड करना है और इसको रीड आउट करना है, ठीक है, क्योंकि इसमें जो है सभी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले हम भर्ती कहाँ से निकाली गई है उसको क्लियर कर देना चाहेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि bodhgaya temple जो मैनेजमेंट कमेटी है उसके द्वारा जो है भर्ती निकाली गई है bodhgaya temple के लिए, ठीक है। इसमें देख सकते हैं कि जो भी, अ, bodhgaya temple management committee है उसके कार्यालय में जो है विभिन्न प्रकार के जो है पदों पे, जैसे कि, अ, अ, तीन पदों पे भर्ती निकाली गई है, जो कि संविदा के आधार पे यानी कि आपका जो है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस जॉब पे आपको जो है यहाँ पे नियोजन किया जाएगा और आपको जो है जॉब प्रोवाइड किया जाएगा। तो अगर आप भी कॉन्ट्रैक्ट बेस पे काम करना चाहते हैं तो आपके लिए जो है बहुत ही बढ़िया गुड न्यूज़ है। इसमें सबसे जो पहला पोस्ट है लाइब्रेरियन का पोस्ट है, एक ही पोस्ट यहाँ पे रखा गया है और बोला गया है कि आपका जो उम्र है 45 वर्ष से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग बोला गया है कि अगर आपने एमए कर लिया है, एमएससी कर लिया हुआ है या फिर आपने एमकॉम कर लिया हुआ है तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। और इसके साथ ही साथ, अ, जो बैचलर ऑफ साइंस होता है लाइब्रेरी साइंस में अगर आपने किया हुआ है तो आप आवेदन कर सकते हैं, यानी कि M A, M S C, M com में से कोई आप एक किए हैं और उसके साथ ही साथ अगर आपने बैचलर ऑफ लाइब्रेरी साइंस से किया हुआ है तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। 3 साल का जो है एक्सपीरियंस यहाँ पे बोला गया है कि कम से कम जो है 3 साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे होना चाहिए, managerial position in the reputed library, ठीक है। 71,700 रुपये जो है आपको यहाँ पे सैलरी देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे असिस्टेंट अकाउंटेंट का पोस्ट है, एक ही पोस्ट है, 45 वर्ष से ज़्यादा आपका अधिक न-, उम्र नहीं होना चाहिए। अगर आपने बीकॉम कर लिया हुआ है और 1 साल का डिप्लोमा जो है कंप्यूटर में किया हुआ है, जैसे कि आपने ए डी सी ए वगैरह वगैरह किया हुआ है, और बोला गया है कि preference will be given to candidate having good experience in Tally. अगर आपका जो अच्छा टैली में जो है अनुभव है, अच्छा आपका एक्सपीरियंस है, तो आपको जो है यहाँ पे प्रेफरेंस मिलेगा। तो इन बातों का ध्यान रखेंगे। लेकिन अगर आपने बीकॉम किया हुआ है और एक साल का जो डिप्लोमा है यानी कि डीसीए किया हुआ है तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। इसमें भी बोला गया है कि कम से कम जो है तीन साल का जो है रिप्यूटेड जो इंस्टीट्यूट होता है उसमें आपका काम करने का जो है नॉलेज यहाँ पे होना चाहिए, ये बात को ध्यान रखिएगा। उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपया जो है आपको सैलरी यहाँ पे प्रति माह दिया जाएगा। उसके बाद computer operator cum accountant assistant का पोस्ट है, एक ही पोस्ट है, पैंतालीस साल से ज़्यादा जो है आपका उम्र नहीं होना चाहिए। अगर आपने किसी भी डिसिप्लिन से ग्रेजुएशन कर लिया हुआ है तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ आपके पास जो है एक साल का जो कंप्यूटर डिप्लोमा होता है, जैसे कि एडीसीए होता है, होनी चाहिए। और आपका जो टाइपिंग स्पीड है इंग्लिश में चालीस और हिंदी में तीस वर्ड पर मिनट होनी चाहिए, तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ तीन साल का जो है एक्सपीरियंस भी बोला गया है, उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये जो है आपको सैलरी यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब मान लीजिए जो भी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, तो अप्लाई कैसे करेंगे? अप्लाई करने के लिए देखिए इसमें जो है ऑफलाइन आवेदन आपको करना होगा, जिसका आवेदन पत्र जो है bodhgaya temple dot com जो इसके ऑफिशियल पोर्टल है उसके माध्यम से आपको डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि इसको भर के जो है आपको भेजना होगा, कहाँ भेजना है उसकी रिगार्डिंग हम जानकारी आपको उपलब्ध कराएंगे। लेकिन उससे पहले समझिए कि जो भी नियोजित होंगे अभ्यर्थी वो जो है किसी प्रकार का अन्य कोई भत्ता राशि उनको देह नहीं होगा, जो उनको सैलरी मिलेगा बस वही मिलेगा। और ये जो है संविदा के आधार पे बारह माह की आपका जो है भर्ती किया जाएगा। और अगर आप सही सेवा देते हैं, संतोषभद्र संतोष पत्र देते हैं, तो उस स्थिति में इसका जो है नियमित नियमित पर इसका विस्तारित भी किया जाएगा, यानी कि आपको समय समय पे आपका जो अवधि है उसको बढ़ाया भी जाएगा। यहाँ पे बोल दिया गया है कि आपका जो नियोजन होगा जो इंटरव्यू के आधार पे किया जाएगा, यानी कि प्रबंधन द्वारा जो है समिति का गठन किया जाएगा और उसके अनुशंसा और सक्षम परिवार द्वारा लिया जाएगा, जिसमें आपका छोटा मोटा इंटरव्यू होगा, जिसके बाद आपका सिलेक्शन किया जाएगा। इच्छुक अभ्यर्थी शैक्षिक योग्यता के साथ साथ जो भी आपका अभिप्रमाणित करते हुए जो भी प्रमाण पत्र है उसको करते हुए तीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस तक निबंधित डाक के माध्यम से सचिव बीटीएमसी, ठीक है, बीटीएमसी कार्यालय बोधगया को भेज सकते हैं। यानी कि इसमें जो आपको आवेदन करना है बाई पोस्ट आप भेज सकते हैं तीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस से पहले, और सचिव का जो बीटीएमसी कार्यालय बोधगया है वहाँ पे आपको भेजना होगा, ठीक है। आवेदन पत्र के मूल्यांकन के उपरांत इंटरव्यू हेतु उनके दूरभाष अथवा अन्य माध्यम से उन्हें पंद्रह नवंबर दो हज़ार तेईस तक सूचित किया जाएगा। यानी कि जो भी लोग आवेदन करेंगे उनका इंटरव्यू लेने के लिए उनका जो भी मोबाइल नंबर होगा पंद्रह नवंबर दो हज़ार तेईस तक उनको सूचित कर दिया जाएगा। बीटीएमसी किसी भी समय बिना किसी कारण बताए विज्ञापन निरस्त करने का अधिकार रखता है, यानी कि भर्ती कभी भी रद्द की जा सकती है, इस बातों को ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे नीचे आएंगे तो इसमें जो है एप्लीकेशन फॉर्म दिया हुआ है जिसको आपको भरना होगा। सबसे पहले तो फोटो लगाना है, फिर यहाँ पे आपको सिग्नेचर करना है, उसके बाद आप कौन से पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसकी जानकारी भरेंगे, आपका नाम क्या है, फादर हस्बैंड का नाम क्या है, डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, उसके बाद आपका नेशनलिटी क्या है, मैरिटल स्टेटस क्या है, कॉन्टैक्ट नंबर क्या है, ठीक है। मोबाइल नंबर मैंडेटरी है, मोबाइल नंबर आपको देना है। ईमेल आईडी भी मैंडेटरी है, ठीक है। उसके बाद अपना एड्रेस लिखना है, परमानेंट, क्रॉसोपेडेंस, ठीक है। उसके बाद आप क्वालिफिकेशन की जानकारी आप भरेंगे और उसका जो फोटो कॉपी है सेल्फ अटेस्टेड करके अटैच भी करेंगे एप्लीकेशन के साथ, ठीक है। जैसे कि आपने मैट्रिक कहाँ से पास किया हुआ है, इंटर कहाँ से पास किया हुआ है, जो भी क्वालिफिकेशन उसकी जानकारी भरेंगे। फिर नीचे आएंगे तो अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, क्योंकि एक्सपीरियंस इसमें बोला गया है तो एक्सपीरियंस की जानकारी आपको यहाँ पे भरनी होगी, ठीक है। उसके बाद एनी स्पेशल क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस है तो उसको भी आप यहाँ पे बता सकते हैं, ठीक है। और भी जानकारी आप भरेंगे कि please give me your view about the following two statement, I want to join BTMC because, यानी कि आप जो है बीटीएमसी क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं और आप बीटीएमसी को ग्रोथ करने में किस तरह से योगदान अपना कर सकते हैं, उसकी जानकारी आप यहाँ पे बता सकते हैं। कुछ आपको लिखना होगा अपने तरफ से, ठीक है। और इसको आपको जो है जो भी डॉक्यूमेंट आप लगाएंगे उस डॉक्यूमेंट्स की जानकारी आप यहाँ पे बता देंगे, कौन कौन से डॉक्यूमेंट आप यहाँ पे लगा रहे हैं सभी को यहाँ पे लिखेंगे और सभी को जो है सेल्फ अटेस्टेड करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं कि करेक्टर सर्टिफिकेट जो इंटरव्यू के टाइम आपको सबमिट करना कंपलसरी होगा, ठीक है। करेक्टर सर्टिफिकेट भी आपका यहाँ पे लगने वाला है। उसके बाद यहाँ पर डिक्लेरेशन देकर जो है सिग्नेचर करेंगे, फिर प्लेस लिखेंगे, डेट लिखेंगे और जो भी रजिस्टर्ड डाक है उसके माध्यम से आपको जो है bodhgaya temple का जो कार्यालय है सचिव का, वहाँ पे आपको भेजना होगा, जो कि यहाँ पे आपको बता दिया गया है कि जो भी उसके सचिव हैं बीटीएमसी कार्यालय बोधगया, वहाँ पे आपको भेजना होगा। तो इस तरह से आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। अब इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करने और इसके बारे में अधिक जानकारी के लिए आपको जो है easy to net dot com पर आकर मैंने बता ही दिया कि आप यहाँ से इसको निकाल सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं और अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है ऑलमोस्ट आपको सारा जानकारी उपलब्ध करवा दिया कि किस तरह से भर्ती कहाँ से निकाली गई है, किस तरह से आवेदन कर सकते हैं और इसका जो है सिलेक्शन कैसे होगा। और ये जो है आपका कॉन्ट्रैक्ट बेस पे जॉब है, जैसे कि संविदा के आधार पे आपको जॉब मिलेगा बारह महीने के लिए। हालांकि अगर आप काम सही ढंग से करते हैं तो इसको आगे भी विस्तारित किया जा सकता है। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा और आपके मन में कोई भी सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं।